फालो कीजिए हमारे फेस्बुक पेस को और सब्सक्राइब कीजिए यूटुब चैनल को टेक्निकल सब्जेक्ट और टेक न्यूज के वीडियो सबसे पहले पाने के लिए हेलो फ्रेंड्स वैलकम टुए उन्वेस्टेकट में चैनल लास्ट लेक्शर में मैंने डिस्कस किया था फॉर उसका सिंटेक्स फ्लो चार्ट और एक छोट अग्जांपल दिया था कि हाओ टू प्रिंट हेलो फाइब ताइम्स यूजिंग फॉर लू अब इस लेक्शर में म हम इसका लॉजिक डिस्कस करते हैं लॉजिक डिस्कस करने के बाद हम इसका कोड करेंगे ठीक है आये देखिए मानली जी आपने कोई नंबर इंपुट कराया एंड सही है एक वैरबल लिया एन एन की मैल्यू आपने 7 इंपुट कराई तो मुझे बताईए कि 7 प्राइम नं नंबर तब होगा जब यखेवल बन से डिवाइड हो और कुट से डिवाइड हो हूं भीजिए भी number आ रहे हैं उन में से किसी से भी divide नहीं होना चाहिए यानि कि 1 और 7 के बेच में कितने number आ रहे हैं 2, 3, 4, 5, 6 यह 7 अगर 2, 3, 4, 5, 6 इन में से किसी से भी divide हो गया तो 7 prime number नहीं होगा ठीक है तो क्या सोचेंग किसे को में कोड करेंगे सी बें मैं क्या करूंगा 7 को 1 से लेकर 7 तक जितने number आ रहे हैं उन सब से divide करता चलूंगा इस 7 को में 1 से भी divide करोंगा, 2 जो से भी , 3 जो आ भी , 4 से भी , 5 से सब से मैं इस भी divide कराता चलूंगा सभी है क्योंकि मुझे यहाँ पर यह चेक करना है कि 7 खुद को और 1 को छोड़कर ऐसा तो नहीं है कि 2,3,4,5,6,6,6 किससे डिवाइड हो रहा हो तो इसलिए मुझे 7 को सबसे डिवाइड कराते वे चलना पड़ेगा तो आएए इसको कोड करते हैं कि यह चेक करने के लिए 7 प्राइम नंबर है या नहीं चलिए देखतें कैसे करेंगे ठीक है एक वैरेबल हमने डिगलेर करा एंड ठीक है यह एंड क्या है यह एंड वो नंबर है जिसको चेक करना है हमें कि prime number है या नहीं तो सबसे पहले इसकी value input कराईए मान लिजिए उस example को consider करते वे n की value आपने 7 input कराई ठीक है तो हम 7 को check करना चाहरे हैं कि 7 prime number है या नहीं अभी मैंने आपसे क्या बता है अभी मैंने आपसे बता है कि 7 को मैं 1 से लेकर 7 तक जितने number आ रहे हैं 1,2,3,4,5,6 सबसे divide कर आप सलूंगा मैं मुझे check करना है कि 7 कहीं 2,3,4,5,6 इन में से तो किसी से divide नहीं है तो basically जब साफ साफ मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि 7 को मुझे 1 से लेकर 7 तक सबसे divide कराना है तो सीधी सी बात क्या है इसका मतलब क्या है इसका मतलब ये है कि मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि आप एक loop चलाईए मान लीजी आपने प्राइम नंबर है या नहीं तो सीधी सी बात है ये loop 1 से लेकर n तक चलेगा 7 यानि कि 7 बार ये loop चलेगा ठीक है फॉर loop की body आपने start करी अब मैं आपसे क्या खाता कि आपको इस 7 को 1,2,3,4,5,6,7 सबसे divide कराते चलना है तो आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर कौन सा variable है जिसकी value पहले 1 है फिर 2 होगी फिर 3,4,5,6,7 वो variable यहाँ पर आई है क्योंकि I की value आप देखे 1 less than equal to 7 होई तो condition true होगी उसके बाद control for loop के body के अंदर जाएगा लेकिन I++ की वज़े से वो value increment होके हो जाएगी 2 तो I वो variable है जिसकी value वल होगी फिर 2,3,4,5,6,7 इसका मतलब यहाँ पर हम N को किस से divide कराएगे I से और check करेंगे कि remainder कहीं 0 को equal तो नहीं आ रहा तो for loop के अंदर हमने क्या लिख रहे है आपकर if N mod I double equal to 0 ठीक है आएए देखे N की value की वल लेकिन एक कुंटिशन true ही तो flow of control अंदर आया और N की value कितनी है 7 इसकेस में I की value कितनी आया 1 यह condition true होगी ठीक है condition true होगी तो इसकी body के अंदर control आया मैंने एक variable ले ले लिया C C को initialize करा 0 से और C की value मैंने इस इस के अंदर एक value increment करा दी और for loop की body मैंने close कर दी यह मैंने ऐसा क्यों किया अभी देखते है 7 mod 1 double equal to 0 condition true है false है condition true है flow of control इसकी body के अंदर आयेगा C की initial value के अंदर आयेगा लेकिन जब control body के अंदर आया flow of control कहाएगा आपको पता है कि यह जो if है वो इस outer for loop की body है अबसन में if क्या है इस for loop की body तो C की value increment हो गई 1 यानि कि अब इसके बाद control जाएगा I++ पे क्योंकि मैंने आपको बताया था कि for loop में body execute होने के बाद next step होता है update expression तो I की value पे control जाएगा I++ पे और I की value increment होके हो जाएगी 2 then उसके बाद कहा जाएगा control उसके बाद जाएगा condition पे 2 less than equal to 7 condition true flow of control for loop के अंदर आएगा अब मुझे बताये ज़रा I की value अब update होके कितनी हो गई 7 more 2 करेंगे तो ये condition हो जाएगी false क्योंकि अगर हम 7 का dremender निकाले 2 से तो answer 0 के equal नहीं आएगा तो इस case में if की body के अंदर भी control नहीं जाएगा ठीक है कोई बाद नहीं if की body के अंदर control हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं लेकिर अब इसके बाद 7 condition true हो गई तो flow of control फिर से fall loop के अंदर आएगा लेकिन इस time i की value कितनी हो चुकी 3 तो 7 का remainder 7 का remainder अगर हम 3 से calculate करेंगे तो क्या condition true होगी या false आपको बता है कि हाँ पर condition इस time भी क्या है false तो if की body के अंदर control नहीं जाएगा ठीक अब कहां जाएगा अब जाएगा i plus plus पे तो i की value अपग्रेड होगी कितनी होगी 4 4 less than equal to 7 condition true control अंदर आया अब यह बताएगे i की value यहाँ पर कितनी होगी यहाँ पर i की value होगी 4 तो 7 का जवाब 4 से remainder निकालेंगे तो उस case में भी answer 0 के equal नहीं आयेगा यानिकि 7 4 से भी divide नहीं होगा तो ठीक है if की body के अंदर control भी नहीं जाएगा अब control जाएगा फिर से i plus plus पे तो i की value अपग्रेड होगी 5 तो 5 less than equal to 7 condition true control फिर से अंदर आया और 7 का हमने remainder calculate करा कि say 5 से लेकिन इस बार भी condition क्या होगी false यानिकि c की value अपग्रेड नहीं होई अब control जाएगा i plus plus पे तो i की value अपग्रेड होगी 6 6 less than equal to 7 condition is true control body के अंदर आया i की value अपग्रेड होगी यहाँ पर कितनी आई 6 7 more 6 condition is still false यानिकि control if की body के अंदर अभी भी नहीं जाएगा अब कहां जाएगा i plus plus पे तो मुझे बताएगे i की value अपग्रेड होगी कितनी होगी 7 7 less than equal to 7 condition true flow of control for loop के अंदर आएगा और i की value यहाँ पर कितनी होगी इस बार 7 7 more 7 के case में यहाँ पर condition हो जाएगी true क्योंकि 7 more 7 answer 0 के equal आता है तो इस case में if की body के अंदर control आया और c की value अपडेट होकर हो गई 2 Amazon में आप यह ज़रा analysis करिए कि 7 यहाँ पर prime number है क्यों prime number है देखे ज़रा कि यहाँ पर 7 की बात करें तो आपको clearly यह पता है कि 7 जो है आपको clearly पता है कि 7 prime number है 7 के बात किसे डिवाइड होगा एक बार खुझ से और एक बार बन से 7, 2, 3, 4, 5, 6 किसे डिवाइड नहीं होगा क्यों नहीं होगा देखे ज़रा यह condition जो है n more i double equal to 0 आपको साफ साफ दिखाए ज़रा है जब आपने यह loop पूरा चलाया तो इस पूरे loop में यह condition केबल दो बात रूँ ही कितनी बात रूँ ही दो बात जब i की value एक तो 1 थी और जब i की value 7 थी जब i की value 1 थी और जब i की value 7 तो उस case में केबल यह condition दो बात रूँ ही ठीक है तो सीरीजी बात है अगर मैं इस for loop के बाहर यह लिखूं क्या if c double equal to 2 आपसे अगर c की value for loop खतम होने के बाद 2 के equal आती है तो इसका मतलब number प्राइम है क्योंकि c की value 2 के equal तब ही आएगी जब यह condition दो बात रूँ होगी और यह condition दो बात रूँ तब होगी जब number एक बार खुद से रिवाइड होगा और एक बार बन से उसके अलावा यह condition कभी दो बात रूँ नहीं होगी यारी यह for loop के बाहर मैंने क्या लिखा if c double equal to 2 it means number is प्राइम else printf number is not prime ठीक है return 0 main function की body close ठीक है अगर इसमें आपको कोई doubt हो ठीक है कि मैंने हाँ पर if का block of code बनाया है नहीं बनाया है तो ध्यान दखिए if का यहाँ पर block of code बनाने की ज़रुद नहीं है क्योंकि यहाँ पर आप if के अंदर के वाद सिंगल स्टेट्मेंट रण कर रहे है printf अगर if के अंदर आप यहाँ पर multiple statement रण करते तो यहाँ पर if का block of code याने की open कर ली basis and close कर ली basis बनाने की requirement पढ़ती अगर आप एक सिंगल स्टेट्मेंट इस if की body के अंदर रखना चाहरे है then there is no need to mention block of code here है